मान्य अद्यक्षा महोदया आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ कहानी का शीर्शक है चोथी पास राजा आपने बच्पन में राजा रानी की बहुत कहानिया सुनी होंगे मेरी कहानी में रानी नहीं है बस राजा है ये एक ऐसे राजा की कहानी है अध्यक्षा महोदया जो अनपड था चोथी पास था बेहद अहंकारी था बहुत अहंकार था बहुत ज़ादा और पैसे की इतनी हवस थी इतना भरष्टाचारी था इतना भरष्टाचारी राजा था ये एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ जब बच्चे का जनम हुआ तो जोच्शी ने कहा गाउं में जोच्शी होते हैं आते हैं वो पत्री बनाते हैं जोग्षी ने कहा माई तेरा लड़का बड़ा होके बहुत बड़ा सम्राट बनेगा माई को यकीन नहीं हुआ मेरा इतने गरीब हूँ मैं कहां से मेरा बेटा सम्राट बनेगा तो उसने का नहीं तेरे बेटे के ग्रह बताते हैं तेरा बेटा बहुत बड़ा सम्राट बनेगा बेटा धीरी धीरे बड़ा होने लगा स्कूल गाउं का ही स्कूल था स्कूल जाता था उसका पढ़ने वढ़ने में मन नहीं लगता था तो चौथी के बाद उसने किसी तरह से चौथी करी, चौथी के बाद उसने स्कूल छोड़ दिया गाउं के पास एक रेलवे स्टेशन था तो घर का खर्चा चलाने के लिए वो लड़का वाँ स्टेशन पर चाहे बेचता था लड़के को भाशन देने का बड़ा शौक था सारे गाउं के लड़कों को इकठा कर लेता आसपास के गाउं के भी इकठा कर लेता सामने वो खाट डाल लेता उस पे चड़ जाता और भाशन देता धीरे धीरे आसपास के गाउं के लड़के भी कठ्थे हो गए जिस में जिस भी चीज में भाशन देता है, एक बार शुरूव हो जातो तो बंदी नी होता है, अब जोच्छी ने कहा था लड़का बड़ा हुआ, बड़ा होके एक दिन उस महान देश का वो राजा बन गया, पूरे देश में उसका नाम हो गया चौथी पास राजा, लोग उसको चौथी पास राजा कहते थे, अब उसे आता जा तो कुछ था नी, पढ़ा लिखा था नी, अफसर आते, कुछ-कुछ अंगरेजी में चपर-चपर करते, उसको समझ नी आता, अफसर जो मर्जी उससे साइन करा के ले जाते, जो मर्जी उससे साइन करा के ले जाते, अब वो कुछ पूछे अफसरों से तो उसे भी शरम आती थी, कि मैं पूछूँँगा तो उनको लगएगा अनपड़ आदमी है, पता चल जाएगा, तो उसके भी दिल में ये रहता था यार, मैं पूछूँ ना पूछूँ, पता नहीं किस किस चीज पे उसने चौथी पास राजा ने साइन कर दिये, फिर धीरे धीरे राजा को ये बुरा लगने लगा, यार, ये मेरे को चौथी पास, चौथी पास कहते हैं, तो उसने एक फरजी डिगरी बनवा ली, कहीं से फरजी डिगरी बना के ले आया, M.A. की, बुला, मैं M.A. हूँ, तो लोगों को लगाया, यार, ये तो ठीक नहीं है, ये तो फरजी डिगरी बना के ले आया, हमार हराजा, तो लोगों ने RTI डाली, जो RTI डालता उस पे 25,000 उपे जुरमाना, आपके नेता की बात नहीं कर रहा, आप लोग भी हस, आप लोग भी हस सकते हो, तो जो RTI डाले उसको 25,000 उपे का जुरमाना, जो RTI डाले उसको 25,000 उपे का जुरमाना, एक दिन कुछ लोग गए चौथी पास राजा के पास, बोले जी एक बड़ा धासू आइडिया लेके आया है, बोले बताओ, बोले जी नोट बंदी कर दो, रष्टाचार खतम हो जाएगा देश से, तो उसने कुछ पूछा, उसे कुछ समझ नहीं आया, राजा को क्या कह रहे हैं, क्या नहीं पर उसे लगा यार, कुछ धासू आइडिया होगा, उसने एक दिन रात को आठ वजे टीवी चैनल पे जाके नोट बंदी कर दी, बोला सारे नोट बंद, पूरे देश में हाहा कार मच गया, तडप गए लोग, धंदे बंद हो गए, दुकाने बंद हो गई, लोग बेरोजगार हो गए, बुरा हाल हो गया पूरे देश, लंबी लंबी लाईने लग गई पूरे देश के अंदर, लोगों ने जाके उसको गाए, जी नोट बंदी कर दो, आतंकवाद खतम हो जाएगा, ना आतंकवाद खतम हुआ, ना भष्टाचार खतम हुआ, देश बरबाद हो गया, वो महान देश जिसका वो राजा बना था, वो देश, 10 साल, 15 साल, 20 साल पीछे चला गया उस नोट ब पास कर दो, अब उसको कुछ हकल नहीं थी राजा को, अनपड़ राजा था, उसने साइन कर दिये, तीन काले कानून पास हो गए किसानों के, पूरे देश के किसान सड़कों पे, जगे जगे मोर्चे, साड़े साथ सो किसानों की मौत हो गई, एक साल के अंदर, अन्त पंत म राजा को वो कानून वापस लेने पड़े, धीरे धीरे देश की समस्याएं बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, क्योंकि राजा एरे गेरे, इससे पहले एक और राजा आया था, मुहम्मद बीन तुगलक, वो भी ऐसी करता था, कभी उसने देश की राजधानी बढ़ती कभी बोला, मैं चमड़े के सिक्के बनाऊंगा, उसी तरह से ये था अनपड़ राजा कुछ भी कुछ भी कर देता था, अब राजा को एक दिन लगायार मैं तो राजा बन गया, पता नहीं कितने दिन रहूंगा, तो उसके गरीबी में जो जीवन उसने जीया था उसे लगायार पैसे तो कमाने चाहिए, पैसे कैसे कमाऊंगा तो जनता आप में छवी खराब होगी, तो उसने अपने एक दोस्त को बुलाया, और उस दोस्त को बोला कि ऐसा करते हैं कि मैं तो राजा हूँ, सारे सरकारी ठेके तिरको दिलाऊंगा, सारी कमपनिया तिरको पैसा तिरको दिलाऊंगा, नाम तेरा पैसा मेरा, तिरको पूरे उस पे दस परसेंट कमिशन तिरको मिलेगा, सारा पैसा मेरा, दोस्त मान गया, दोस्त को क्या था, फ्री में पैसा मिल दा था, दोस्त मान गया, उसके बाद दोनों ने मिलके जो देश को लूटा, जो को लूटा सबसे पहले वो दोस्त आया बोला सर सबसे पहले बैंकों को लूटते हैं बोला वो कैसे यार बैंकों को लूटेंगे तो ये तो ठीक नहीं है बोला नहीं ऐसे करते हैं आप किसी बैंक के चेर्मन को बुलाओ उसको बोलो कि वो मेरे को लोन देगा बोला लोन देग लोन दिला दो बस तो राजा ने एक बैंक के चेर्मेंट को बिलाया बोला इसको लोन दे तो वो चेर्मेंट की सिक्टी पिट्टी गुम हो गया मैं तो मर जाओंगा फ़स जाओंगा वो भाग गया तो फिर उन्होंने ढूंड ढांड के एक ऐसा चेर्मेंट चुना जो की सरा पासर बष्टाचारी जिसके उपर 10 फाइलें खुली हुई जिसके उपर 10 केज चल रहे हैं उसको बुलाया बुलाया देख तेरे को चेर्मन बना रहे हैं अब तू 10 हजार करोर रुपए दे दे इसको ने तो तेरे को जेल भीजेंगे जेल जाना है कि पैसे दे रहाए उसने माईवाप मैं जो कहोगे जहां कहोगे साइन कर दूँगा उसने दस अजार करोड रुपए का लोन उसके दोस्त को दे दिया ऐसे करते करते लाख दो लाख करोड रुपए उन्होंने बैंकों से लूट लिये राजा ने चौथी पास राजा ने और उसके दोस्त ने मिलके दो अब बैंकों से पैसा लूटने के बाद उन्होंने देश को खरीदना चालू किया सबसे पहले उन्होंने देश के एरपोर्ट खरीदे पहले छे एरपोर्ट खरीदे फिर उन्होंने बिजली कमपनियां खरीदी फिर उन्होंने बिजली के दाम बढ़ा दिये पूरे देश के अंदर फिर उन्होंने सी पोर्ट खरीदने चालू कर दिये फिर उन्होंने कोईले ख़दाने ले ली फिर उन्होंने पुलिस को भेज भेज के जो लोगों की कमपनिया थी प्राइवेट लोगों की कमपनिया या बंदूख रख रख के उनकी कमपनिया छीन ली राजा ने और उसके दोस्त ने हाँ हाँ कार मच गया पूरे देश के अंदर इतनी महंगाई हो गई इतनी महंगाई हो गई पूरे देश में पहले गैस 400 रुपए सिलेंडर होती थी चौथी पास राजा के आने के बाद 1100 रुपए सिलेंडर हो गई पहले पेट्रोल 71 रुपए होता था 97 रुपए हो गया पहले डीजल 57 रुपए होता था 90 रुपए लीटर हो गया जब पेट्रोल के दाम बढ़ गए डीजल के दाम बढ़ गए तो सारी चीजों के दाम बढ़ गए देश के अंदर हाहाकार मच गया सब चीजों पे इसने और इसके दोस्त ने कब जाए दूद पहले 46 रुपे होता था 66 रुपे लीटर हो गया बच्चों को माएं दूद पिलाने लाएक निए बची घरों के अंदर छोटे छोटे बच्चों के दूद छीन लिये इसने राजा ने सरसों का तेल 90 रुपे लीटर होता था 214 रुपे हो बताओ धीरे धीरे पूरे देश में हाहाकार मिच गया लोग अब राजा के खिलाफ आवाज उठाने में लोग उसके खिलाफ बोलने लगे तो राजा ने कह दिया जो मेरे खिलाफ बोलेगा पकड़ के जेल में डालने एक के बाद एक एक के बाद एक राजा ने लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डालने शुरू कर दिया किसी ने राजा का काटून बनानी है उसको भी जेल में डाल दिया किसी टीवी चैनल वाले ने राजा के खिलाफ लिग दिया उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिय किसी जज ने राजा के खिलाफ को यौडर कर दिया उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया ना जज़ों को छोड़ा ना पत्रकारों को छोड़ा ना मीडिया को छोड़ा ना वेपारियों को छोड़ा ना द्योग पतियों को किसी को नहीं छोड़ा राजा ने पकड़ था, वो सराज्य का एक मुख्यमंत्री था, उनके चेहरे पे भी स्माइल आ गई, उनके चेहरे पे भी उमीद की किरंच आ गई, वो मुख्यमंत्री अपने लोगों का खूब ख्याल रखता था, वो मुख्यमंत्री कट्टर इमानदार था, वो मुख्यमंत्री कट्टर देश भक्त था, वो मुख्यमंत्री वो मुख्यमंत्री पढ़ा लिखा था, उस मुख्य मंत्री ने अपने लोगों को महंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पागल हो गया उसने बुला के जो हड़काया उस मुख्य मंत्री को कि तेरी हिम्मत कैसे हुई उसे लगा राजा ने तो सारी बिजली कमपनियों पे तपजा कर रखा था उसे लगा अगर ये बिजली मुफ्त करने लग गया तो बाकी देश में तो मेरा बेड़ा गर्क मेरी बिजली कमपनिया लूट जाएंगी ऐसे कैसे चलेगा उसने उसको का खबरदार तो ने बिजली मुफ्त के मुख्य मंत्री नहीं माना दीरे दीरे उस मुख्य मंत्री ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दिये त फिर उसने मुख्य मंत्री ने सब के इलाज मुफ्त कर दिया सब के लिए शानदार महला क्लीनिक खोल दिये विलाज मुफ्त कर दिया राजा तो बिलकुली पागल हो गया धीरे धीरे जंता को पता चला कि राजा कैसा है एक दिन लोगों ने उस राजा को खाड़के फैंक और लोगों ने एक किसी इमांदार और देश भक्त आदमी को महां बिठा दिया और उनकी सब्काराब हो गया और उसके बाद देश से महंगाई खतम हुई और देश रात दूनी चौगनी तरक्की करने लगा तो जैसे हम बचपन में सुना कर थे थे मौरल आफ दा स्टोरी इस कहानी में क्या प्रेरना मिलती है इस कहानी से इस कहानी से ये प्रेरना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है आपके देश में समस्याई है आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सब से पहले जाच परक के देखो आपका राजा अनपड तो नहीं है अगर आपके देश में सब गड़वड चल रहा है बेरोजगारी है बहुत सारी समस्या हैं जब अद देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नी है अगर है तो सबसे पहले अपने राजा को खाड़ के फेको ने तो आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा आपकी आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा वो पड़ा करते थे अंधेर नगरी चौपट राजा सवासेर वाजी सवाजेर खाजा बहुत बहुत शुक्रिया